हाई दोस्तों कैसे हैं आज 27 तारीख है और नेप्टी चलिए क्लोज हो गया नेप्टी अपने पोजिशन को आज क्लोज कर दिया अब 10 788 प्याज की नेप्टी क्लोजिंग हुई है अगर आप देखेंगे तो अडवांसे 27 थे डिकलाइन 23 थे जो अडवांसे थे वह थे अद सब्सक्राइब करोडब की करोड अंगर हम इंडेक्स की बात करें तो हम इंडेस में देखेंगे आइटी ने 1.38 के साथ गेन दिखाया मेडिय ने 1.72 के साथologie निट चेंड निगेटीब दिखाया है का रहता यह और निजश Kennay पॉट्व बाध करने से कोनों निएफ़ाहें पॉट्व अप्र।सन सेय निगेटीब हाई बनाया 27,249 का और 26,845 का लो बनाया और फिर वापस 26,800 लोवर साइड में ही लास्ट मोमेंट में इसको गिरा करके वो ट्रेडर ने बहुत देर तक 27,000 पर पोजिशन बनाय रहा है बनाया 27,000 पर खड़ा रहा और जब डो का मार्केट निगेटिव चालू हुआ 200 पॉइंट से इसको नीचे के और गिरा के क्लोज कर दिया गया वही निप्टी ने थोड़ा पोजिटिवनेस दिखाया ओपन हुआ 10,617 पर हाई बनाया 10,634 का लो बनाया 10,764 का जैसा कि मैंने पैटर्म नाया 10,780 का 10,834,850 का जैसा कि दिखाया ओपन हुआ तो थोड़ा सा ओपन हुआ 10,870 पर फिर हाई बनाया 10,834 पर फिर लो बनाया उसने 10,764 का बहुत ज्यादा लो नहीं गया और 10,780 पर क्लोज दिया अगर मैंने बताया कि किसी भी पोजिशन को आप बनाया होगा तो आपको रिटन फाइदा ही हुआ होगा लॉस नहीं हुआ होगा है ऐसा मैं समस्ता हूँ निफ्टी का रिटन देखें तो वाइटी डिव 2.37 परसंट बता रहा है जबकि वीकली निगेटिव है और मतली देखें तो 1 परसंट का रिटन बता रहा है अगर आगे क्य क्या करेंगे तो निफ्टी जो क्लोजिंग दिया हुआ है इंडेक्स में निफ्टी जो क्लोज दिया हुआ 1070 ना से यह कहिना का एक पोजिटिव ट्रेंड तो है 10.75 के नीचे देखने को मिलता है लेकिन एक चार्ट पे पैटन मना है तो वीकली मुझे थोड़ा सा डाउट जो पैटन मन रहा है वह एक एंडीसीफ पैटन मना है और जो मैं इस वीक की बात करो जो कि आज क्लोज हुआ तो आप देखेंगे इस वीक में ओपें हुआ थे 10.789.15 पर पर प्लोजिंग हुआ 10.789.80 में जहां ओपें हुआ था वही क्लोज हुआ था तो मैं अगर इसके क इसको जाना बढ़ेगा कि क्या हुआ था तो हाई बनाया था 10.985 पर और लो बनाया था यहां पर 10.738 का और लो में ही क्लोजिंग दिया था 10.754 का मतलब इसके पहले जो केंडल था वह निगेटिव कंडल था और उसके बाद डिसीजन नहीं ले पाया और यह जो अब एक पैटन दिखेंगे तो यहां से अगर मैं इसको विकली पैटन में दिखाऊ थिए कंटिनियों से फॉल हो रहा था और यहां से फॉल होते फिर से फॉल गया था तो वीक बेसिस पे देखो विकली बेसिस की बात करो तो हो सकता है आपको थोड़ा निगेटिव मैंने बहुत ज्यादा पोजिटिव ने तो हो सकता है कि आपको जो विकली केंडल रहे बहुत ज्यादा स्मार्टनस ने आपको फर्स्ट विक में नहीं दिखाए तो फर्स्ट विक में हो सकता है कि निट्रल डिसीजन होकर कि आपको निगेटिव पे क्लोजिंग दे निगेटिव पे क्लोजिंग मतलब हो सकता है कि विक की क्लोजिंग आपको जो यह 10707 आप देख रहे हैं तो आपको हो सकता है कि यह कहीं न कहीं आपको अगर इस candle की closing पे आप माने 10.693 तो हो सकता है कि इस candle को follow करते हुए वो 10.941 का high बनाए हो सकता है और 10.693 पे closing दे तो इस candle के जगा पे इस candle को ये follow कर सकता है weekly basis वे के लिए बाइन के लिए माइन के लिए बुक्स में पोजिशन मना के रखने के लिए बाइन चालू होगी अब अब उधर डौ में देखेंगे तो डौ में थोड़े अच्छी कासी गिरावाट देखने को मिल रही है फिर 450 थोटा हुए है तो यह जहां निगेटिव सेंटिमेंट है एक निफ्टी को देखें निफ्टी नीट्रल 18 पॉंट से दिखा रहा है तो हम विकली की बात करें विकली कैसा पैटर्ण है तो विकली आपको एक बार अब दिखाएगा चोकि मुझे नहीं लगता है कि 10 941 जो इस केंडल को फॉलो करेगा तो वह 10 किसी भी हालत में मुझे नहीं लग रहा है कि 10 941 को क्रॉस करेगा और नीचे 10 693 पे की ओर दिखाएगा तो हो सकता है आपका जो विक का पूरा हो 10 941 से 10 693 का विक की क्लोजिन आपको दिखा सकता है चलो यह तो विक की बात हो गई अभी कल क्या करना है कल के कल पर सो क्या करना है आप तो बोलो है बाई है तो कल पर सो क्या करना है कल पर सो में मुझे देख रहा था तो जन्वरी के इंडेक्स में आप देखें 10-789 पर क्लोजिंग हो है 31 जन्वरी का है कि दिसंबर तो क्लोज हो गया तो 10-789 एड़ा मनी जब मैं दस-880 में जाकर देखू तो मुझे क्या देख रहा है कि यहां पर चेंजी ने उपनिटेस 6,3,800 का हो रहा है कि उपनिटेस तो इधर भी एड़ हो रहा है 10-800 पर पूट पे इधर पूट है इधर कॉल है पांच लाग 62,000 लेकिन प्राइस मनी एक्शन में जब मैं देखूं तो प्राइस मनी एक्शन में क्या हो रहा है कि जब पांच लाग 62,000 का एड़ हो रहा है तो प्राइस रिड्यूस हो रहा है मिंस यह जंशन है अभी टाइम बींग मैं पर्मानेट पूरे मंत की या बात निकारा है पूरे विग की बात निकारा हूं एक दो दिन के जो ट्रे जा रहा है उसकी value को assumption है कि सायद एक बार 10.850 या 10.900 की और market जाए उससे कैसे पता चलना है आप देखें आप 10.800 पे और 10.900 पे open interest एड़ भी हो रहा है और price में भी आपको increase मिल रहा है इसका मतलब हो रहा है इधर call पे buying हो रही है जिसके कारण rate अपर सेट जा रहा है बट इधर जो हो रहा है call को sort किया जा रहा है position दो बन रहा है बट call को sort करके position बनाया जा रहा है जब sort किया जा रहा है तो यह believe है market ओपर की और जाएगा नीचे की और नहीं जाएगा तो कोई भी चाहे अगर मैं पूरे monthly भी आपको देदू ना तो मुझे नहीं लग रहा है कि 11200 से किसी आलत में इस महने क्लोज करने वाला है आप यह मान के 11200 पे call राइटिंग चालो हो गई यह भी means 11200 पे monthly भी close नहीं होने वाला है अगर किसी को यह exemption है कि यह month इस बार 500-800 दिखाएगा तो सायद मुझे डर है position आगे बन जाए तो बन जाए मुझे लगता है इस महने की क्लोजिंग आपको below 11000 मेरे अंदास से तो आपको 11000 ही एकसीड नहीं करना चाहिए और नीचे की और 10600 नहीं तोड़ना चाहिए लो मतलब कि lower side में नीचे जाए one day किसी दिन चला जाए तो चला जाए तो नीचे मुझे लगता है कि इस महने की क्लोजिंग आपको वापस 10650, 10660, 10700 के आसपास क्लोजिंग होने वाली है ऐसा फील होता है डाटा चार्ट सब चिस समझ के अगर मैं में की बेस को पकड़ता हूं तो 10736 की क्लोजिंग है तो यहां से जब अब था यह तो वैसा ही 25-50 पॉइंट अब था तो मैं यहाई से अगर मैं क्लोजिंग मानू इसके कंपरेजन में तो मुझे लगता है कि यहां से 50 पॉइंट नीचे जाके क्लोज दिखा सकता है और दूसरा अगर केंडल पर पकड़ू में तो हो सकता है कि वो इसके प्रिवेस केंडल को फॉलो करने की कोशिस करेगा वीकली बेसिस पे जो यहां पर देखेंगे आप पूरा महिने में 10.941 का हाई बनाया था और 10.7 का 10.7 को लो बनाया था 10.613 बेका मेरे अंदास से इस केंडल को पूरे मंत के लिए यह फॉलो कर सकता है अगर किसी कारण से आपको लगता है पहला 11,100 करता है तो 11,300 देख सकता है और 11,300 करता है तो 12,000 देख सकता है 12,000 के लिए मुझे नहीं लगता है इंडेक्स अभी रेडी है और जैसा डो बीएबियर दिखा रहा है हो सकता डो और नीचे दिखा दे अपने पोजिशन को क्योंकि वहाँ पी सितनी सुद्रे और अगर किसी कारण से डो नीचे की और जाता है और 20,000 ए 20,000 का भाव दिखा जाता है तो इंडेक्स में भी प्रोब्लम आएगा फिर अप्वाट साइड बहुत नहीं तोटेगा अपना इंडेक्स लेकिन हाँ जो आप सोच रहे हैं कि अपर साइड पोजिशन बनेगा वह भी नहीं बनेगा NBFC आ रहा है तो बैंक सेक्टर में चंक्सेज है वो थोड़ा पोजिटिव दिखाए अभी नहीं आ रहा है फंड अभी तुरंत इंफ्यूज नहीं किया जा रहा है फंड तो अभी भी नहीं होगा तो ऐसे करके मुझे नहीं लगता है कि यह किसी भी आलत में 11,000 क्रॉस करेगा और नीचे 10,500 को तोड़ेगा अगर किसी दिन एक दिन केंडल जाके नीचे बना दे 10,300 का ताब उसको केंडल मत बुलिएगा कि किसी कारण से बनेगा पर जैनरली आपका पोजिशन जो इस महने की क्लोजिंग 10,700 के राउंड होनी चाहिए जनवरी की क्लोजिंग 10,700 के राउंड होनी चाहिए और 11,000 ब्रेक करनत्वाड इसा डिफकल टास्क लग रहा है 11,000 पचास जो यह पहले एक बार हाई बना चुका है वही 11,000 पचास को यहां पर टेडिंग कर सकते हैं यह एजुकेशनल परपस से सिर्फ है 10,800 पर आप भी चाहें add the money आप जाकर कि यहां पर देखें तो यहां बाइंग हो रही है आप बाइंग यहां पर कर सकते हैं बाइंग 69 है सेलिंग 70 है तो लब पर निट्रल है रेटी है और यहां पर अच्छा का सा पोजीशन बनाने से आपको फाइदा दिखा सकता है और अगर मैं 10,900 पर बताओं कि 10,700 को भी देख लेते हैं तो 10,700 पर देखेंगे तो बाइंग ज्यादा है 54,000 लेकिन पर चेंज इन ओपर इंटेस ते 13 परसेंट है यहां कोई फाइदा नहीं होगा पर एक बर 10,900 पर देख लेते हैं जहां दो जगा मैंली बाइंग हो रही है यहां पर 36 परसेंट है और यहां पर सेल की पोजीशन ज्यादा है पाई की पोजीशन कम है तो इसे 10,900 के जगा 10,800 ज्यादा अच्छा लग रहा है और एगर 10,750 भी एक बर देख लें तो 10,750 पर क कॉल साइड में अभी अगर किसी एक दो दिन की बात करें तो आपको यहां पर पोजीशन बने से मिल सकता है मड़म आपको बता दूँ वीकली पैटर्न पे इंडिसिजिव केंडल बना है अगर को इसका मतलब जानते हैं तो आपको अच्छी तरह से मालूम होगा इसके भीषार रहिए की आप किसी भी ओर जाएं तो एक बार इसको क्लोजिंग है सकी स clown सकता है या बाईंग पूजिशन पधीन के लिए दिखा दे बट मेरा ये व्यूव है कि इसको एक बार नीचे की ओर दिखाना चाहिए क्योंकि यहां पर जो है नीचे साइड में हमर पैटर हार चुक है तब तो by position मन जाता है और seller इसके buyer अगर यहां पे नहीं उसको ज्यादा sell कर पाया तो by position की ओर एक बार signal दे सकता है तो आप यहां पे इस कोशिय से इस indecisive candle से weekly pattern हो सकता है आपको यहां पर या तो उपर देगा 300 या तो नीची 300 400 पर दिखा देगा जिदर दिखाना होगा यह एक साइड में आपको ज़्यादा दिखा सकता है इस भीव को ध्यान में रखते वे पोजिशन को कोई भी क्रियेट करें अगर थोड़ा सा भी पोजिटिव टेंड में जाता है आपको लगता है कि केंडल पोजिटिव टेंड की और बन रहा है तो आपको वहां से चेंज कर देना चाहिए पोजिटिव टेंड में चला जाना चाहिए और अगर निगेटिव टें प्रेशर बन रहा है तो प्रेशर बन रहा है अगर मैं यहां पर देखू एक लोवर लोग का पैटरन यह बना रहा है आवरली बेसिस पर यहां पर था 10-784 10-766 10-700 यहां पर देखेंगे 10-766 फिर थोड़ा सा आप यहां पर थोड़ा सा अब बना है तो आवरली पैटरन भी देखेंगे तो यहां पर थोड़ा सा नीगेटिव की और ही बन रहा था तो चलिए देखें कहां पर पोजिशन बनाता है बट इंडिसीजिव पैंडल है यहां पर पे नीचे और से लोड़ा है और यही साइड पोजिशन सौलिड होगा यहां पर जो दिख रहा है डेरिपेटिंग में वह ही ओरिजिनल पोजिशन होता है चार्ट पे तो बढ़ी भी चार्ट हो सकता है तो बाइंग पोजिशन कल के लिए बनेंगे जो होगा इसकीन करने से ज़यादा चार्ट देखने से ज़यादा हो जाता है कि this time ऑगाईघे फंड की क्योंकि क्लोजीग था तो भी यहां पर सब्सक्राइब यहां सप्काइब है है मुझे यही ज़्यादा समझ में आता है और आप देखेंगे आज और दूसरा चीज़ समझे कि मार्केट आज निगेटिव था तो भी यहां पर कॉल राइटिंग चल रही थी मतलब लोगों के यह में बिलीब है कि मार्केट थोड़ा अपवाड ही रहेगा तो ऐसा फिलो रहा है मार्केट अपसाइट जा सकता है अपवाड की और पोजिशन बनाईए ग्यारा हजार क्रोस नहीं करेगा अगर आपको लग रहा है कि ग्यारा हजार प्लस की बात कर रहा हूं तो नहीं कर रहा ह आप 10-800 के position मना करके paper trading कर सकते हैं, बाकि आप खुद समझदार हैं, आप भी देख सकते हैं, आप भी analysis कर सकते हैं, और आपको stop loss बता दिया, नीचे 10-725 उपर 10-825, जिदर जा रहा है, उसके उपर जा रहा है, आप उदर position मना लीजे, वीडियो देखने के लिए बहुत ये सारी educational purpose ये थे वीडियो